हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो गाइज आज हमें IPL 2020 में देखने को मिला मैच नंबर 39 जो कि खेला गया kolkata knight riders और royal challengers bangalore के बीच। दोनों ही टीमों के लिए मुकाबला काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट था क्योंकि जो भी टीम उस मुकाबले को जीतती वो प्लेऑफ यानी कि टॉप 4 की तरफ अपना एक काफी बड़ा कदम बढ़ा देती। और इस मुकाबले के रिजल्ट्स आने के बाद पॉइंट्स टेबल में और टॉप 4 टीमों की पोजीशन में काफी बड़े बड़े हमें चेंजेस देखने को मिले हैं। तो RCB और KKR के मैच के बाद किस तरह से पॉइंट्स टेबल है, यही सब बातें मैं आप लोगों को इस वीडियो में पूरी डिटेल में बताऊंगा। लेकिन इससे पहले कि मैं वीडियो स्टार्ट करूं, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को आप देखना बिल्कुल लास्ट तक। उसके साथ ही अगर आप लोग इस चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो आप लोग चैनल को जरूर कीजिए सब्सक्राइब और आप उस नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कीजिए जिससे हमारी वीडियोस की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। इसके साथ ही कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके आप लोग बताइए कि आपके हिसाब से कौन सी वो टॉप की 4 टीमें रहने वाली हैं जो कि IPL 2020 के टॉप 4 में हमें जाते हुए नजर आने वाली हैं। तो गाइस बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं 8th position की। यहां पर नाम निकल कर आता है chennai super kings की टीम का, जो कि शायद पहली टीम बन चुकी है जो कि IPL 2020 के टॉप 4 की रेस से बाहर हो चुकी है। 10 मैचेस खेले हैं, 3 मैचेस जीते हैं, 7 मैचेस हारे हैं। टोटल पॉइंट्स हैं 6 और इनका नेट रन रेट है -0.46 का। ऐसे में अगर ये सारे मैच जीत जाते हैं और इनका नेट रन रेट काफी ज्यादा अच्छा रहता है तो ही उस केस में CSK की टीम प्लेऑफ्स में हमें जाते हुए नजर आ सकती है। 7वें नंबर पर नाम निकल कर आता है sunrisers hyderabad की टीम का। 9 मैचेस खेले हैं, 3 मैचेस जीते हैं, 6 मैचेस हारे हैं। इनके टोटल पॉइंट्स है 6 और इनका नेट रन रेट है +0.008 का। अगर इनको प्लेऑफ्स में जाना है तो इनको भी सारे के सारे मैचेस जीतने पड़ेंगे। नंबर 6 पोजीशन की बात करें तो यहां पर आती है rajasthan royals की टीम, जो कि टूर्नामेंट में अच्छा स्टार्ट करने के बावजूद काफी ज्यादा नीचे जा चुकी है। 10 मैचेस इन्होंने टोटल खेले हैं, 4 मैचेस जीते हैं, 6 मैचेस हारे हैं और अगर इनके पॉइंट्स की बात की जाए तो वो 8 है। इनका जो नेट रन रेट है वो है -0.5 का। और गाइज यही नेट रन रेट की वजह से किंग्स 11 पंजाब, जो कि अपने तीनों के तीनों लास्ट मैचेस जीतकर आ रही है, वो आ चुके हैं पॉइंट्स टेबल में नंबर 5 की पोजीशन पर। किंग्स 11 पंजाब की बात की जाए तो इन्होंने अभी तक टोटल 10 मैचेस खेले हैं, उसमें से 4 मैचेस जीते हैं और 6 मैचेस हारे हैं। इनके जो टोटल पॉइंट्स हैं वो है 8 और अगर इनके नेट रन रेट की बात की जाए तो वो है -0.1 का। तो ऐसे में अगर किंग्स 11 पंजाब की बात की जाए तो इनको सारे मैचेस अगर ये जीतते हैं तो इनके 16 पॉइंट हो जाएंगे और सीधे सीधे क्वालिफाई कर जाएंगे। लेकिन अगर ये एक मैच हारते भी हैं तो भी अगर ये अपना नेट रन रेट अच्छा रखते हैं तो भी ये हमें टॉप 4 में क्वालिफाई करते हुए नजर आ सकते हैं। अब गाइस बात करते हैं फोर्थ पोजीशन की और यहां पर आती है kolkata knight riders की टीम। जब तक मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तक इस मुकाबले में kolkata knight riders की टीम बैटिंग कर चुकी है और सिर्फ 84 रन ही वो स्कोरबोर्ड पर लगा पाए हैं। तो ऐसे में काफी ज्यादा हाई प्रोबेबिलिटी है कि KKR की टीम इस मुकाबले को बड़े मार्जिन से हार सकती है और उनका ये 10वां मैच है जिसमें वो 5 मैच जीते हैं और उनके टोटल पॉइंट्स हैं 10। नेट रन रेट की बात की जाए तो -0.6 का है, लेकिन गाइज इस मैच के बाद हो सकता है कि इनका नेट रन रेट और भी ज्यादा खराब हो जाए, लेकिन फिर भी प्लेऑफ की रेस से ये अभी तक बाहर नहीं हुए हैं। लेकिन इनके लिए अब थोड़ी सी आगे का रास्ता कठिन नजर आ रहा है, इनको अगले 4 में से 3 मैचेस जीतने पड़ेंगे। इसके बाद तीसरे नंबर पर अभी के हिसाब से royal challengers bangalore की टीम आती है, जो कि अगर इस मुकाबले को जीत चुकी होगी, जब तक आप लोग शायद इस वीडियो को देख रहे होंगे तो इस मुकाबले का रिजल्ट आ चुका होगा। तो अगर RCB की टीम इस मुकाबले को जीतती है तो वो सेकंड पोजीशन पर तो फॉर श्योर पहुंच चुके होंगे, लेकिन अगर RCB की टीम इस मुकाबले को कहीं अच्छे नेट रन रेट से जीत जाती है और उनका नेट रन रेट अगर दिल्ली से अच्छा हो जाता है तो फिर RCB की टीम पहुंच जाएगी पॉइंट्स टेबल में नंबर 1 की पोजीशन पर। लेकिन मोस्ट प्रोबेबली अगर मेरे हिसाब से देखा जाए तो शायद RCB की टीम इस मुकाबले को जीतने के बाद सेकंड पोजीशन पर देखने को मिलेगी। इसके बाद बात करते हैं गाइस टेबल टॉपर्स की, यानी कि फर्स्ट पोजीशन की। इस मैच का यहां पर देखने के बाद delhi capitals और royal challengers bangalore के बीच में काफी तगड़ा हमें कंपटीशन देखने को मिलेगा। अगर RCB की टीम इस मुकाबले को जीत चुकी है तो उनके भी हो जाएंगे 14 पॉइंट्स और जिस भी टीम का नेट रन रेट अच्छा होगा वो हमें यहां पर टॉप पोजीशन पर देखने को मिलेगी। तो गाइज ये थी latest point table match number 39 के बाद। तो ये वीडियो यहीं तक थी। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर कीजिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आप लोग, क्योंकि इस वीडियो को इस मैच के खत्म होने के बाद देख रहे होंगे तो मैच का रिजल्ट क्या रहा और इस पॉइंट्स टेबल में कौन सी टीम आप लोगों को अभी टॉप पर नजर आ रही है। तो मैं मिलता हूं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।